Hello everyone, I am Alka. Welcome to Alaka Learning Home. In today's video, I am going to discuss about UKG EVS Revision Worksheet. Exam के पहले बच्चों को रिवीजन करना बहुत ज़रूरी है। यहाँ पर यूकेजी का ईवीएस में मैंने अ, कुछ क्वेश्चन दी हूँ जो कि एलकेजी में बच्चों को ईवीएस में ओनली पिक्चर पिक्चर का रिकॉग्नाइज किया जाता है, तो ओनली ओरल किया जाता है। एंड यूकेजी में बच्चों को वो सब चीज़ का वो सब जो है, जो कॉन्सेप्ट है, जैसे कि बॉडी पार्ट्स हो गया, animals, vegetable, animals, birds, flowers, vegetables, fruits जो भी है, इसका स्पेलिंग प्रैक्टिस किया जाता है। तो यूकेजी की ईवीएस में बच्चों को लिखना पड़ता है। सो, चलिए स्टार्ट करते हैं। ये वर्कशीट में क्या है, राइट टेन बॉडी पार्ट्स। यहाँ पर बच्चों को टेन बॉडी पार्ट्स लिखना है। जो भी यहाँ पर मैंने टेन बॉडी पार्ट्स लिखने के लिए दी हूँ, क्यों पर बच्चों को जितने भी बॉडी पार्ट्स है वो सारा बॉडी पार्ट्स का स्पेलिंग प्रैक्टिस करना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि एग्जाम में कोई भी क्वेश्चन आ सकता है, कुछ पिक्चर दिया जा सकता है और वो पिक्चर का बॉडी पार्ट्स लिखने के लिए दिया जा सकता है। तो इसीलिए हर एक बॉडी पार्ट्स का स्पेलिंग करना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। Then next question is complete the sentence with proper words. यहाँ पर कुछ सेंटेंसेस दिया गया है, इसका आ, जो ब्लैंक्स दिया गया है वो ब्लैंक्स में प्रॉपर वर्ड्स लिखना है। I see with my dash, तो I see with my eyes, I smell with my nose, I hear with my ears, I taste with my tongue, I feel with my skin. Then next question, this question is over to cleanness. Write five cleaning object that keeps you clean. यहाँ पर फाइव ऑब्जेक्ट का नाम लिखना है जो बच्चों को क्लीन करने में हेल्प करता है, क्लीन रखता है, ठीक है। जैसे कि सोप हो गया, हैंड वॉश हो गया, कॉम हो गया, नेल कटर, टॉवल, वाटर, ऐसे फाइव क्लीनिंग ऑब्जेक्ट का नाम लिख सकते हैं। Okay, then next question is write five members of your family. बच्चों को यूकेजी में फैमिली ये पढ़ाया जाता है, जिसमें फैमिली का जो मेंबर्स है उसका नाम लिखना होता है, like father, mother, grandfather, grandmother, brother, sister, uncle, aunt. यहाँ पर मैंने फाइव फैमिली मेंबर्स का नाम लिखना है। Then write five different rooms of your house. तो हाउस पढ़ाया जाता है बच्चों को, तो यहाँ पर डिफरेंट रूम्स का नेम लिखना होता है, जैसे कि drawing room, kitchen, study room, bedroom, bathroom, ऐसे ही लिखना होता है। इसका स्पेलिंग, सो ये जो वर्कशीट है वो वर्कशीट को कराने से पहले बच्चों को पहले इसका जो स्पेलिंग है वो स्पेलिंग प्रैक्टिस करना बहुत ज़रूरी है। Then write any five wild animals name. So LKG में बच्चों को ओनली पिक्चर का रिकॉग्निशन किया जाता है, बट यूकेजी में बहुत सारा पिक्चर जो है, जो भी कॉन्सेप्ट है, जैसे कि यहाँ पर एनिमल्स का दिया गया है, तो एनिमल्स का जो नेम है उसका स्पेलिंग करना बहुत इम्पोर्टेंट है, क्योंकि स्पेलिंग ही लिखना पड़ता है बच्चों को। Write any five wild animals name. यहाँ पर बच्चों को वाइल्ड एनिमल का नेम लिखना होता है। यहाँ पर मैंने फाइव वाइल्ड एनिमल्स का नेम लिखने के लिए दी हूँ, पर आप बच्चों को और भी एनिमल्स का नेम प्रैक्टिस करवा सकते हैं जितना बच्चा कर पाएगा। Okay, then write any five domestic animals name. यहाँ पर बच्चों को फाइव डोमेस्टिक एनिमल्स का नेम लिखना है। जैसे कि यहाँ पर मैंने नहीं बताई जो कि फाइव वाइल्ड एनिमल्स का नेम है, जैसे कि lion, tiger, bear, deer, monkey, elephant, ऐसे ही फाइव एनिमल्स वाइल्ड एनिमल्स का नाम लिख सकते हैं। Then यहाँ पर फाइव डोमेस्टिक एनिमल है। डोमेस्टिक एनिमल का मतलब जिसको हम घर के पास एक उसका घर बना के रख सकते हैं, जैसे कि cow, buffalo, horse, donkey, sheep, goat, ये सब डोमेस्टिक एनिमल्स है। और वाइल्ड एनिमल्स जो जंगल में रहते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर फाइव डोमेस्टिक एनिमल्स का नेम लिखना है। बच्चों को यूकेजी में बहुत पिक्चर का रिकॉग्नाइज करना होता है और इसका नाम का स्पेलिंग भी लिखना होता है, ठीक है। Then next question है write any three pet animals name. तो बच्चों को यहाँ पर थ्री पेट एनिमल्स का नेम लिखना होता है। पेट एनिमल्स वो होते हैं जो एनिमल को हम प्यार से घर में रखते हैं, जैसे कि dog, cat, rabbit. Okay, then next question write any five fruits name. तो बच्चों को फ्रूट्स नेम का भी प्रैक्टिस किया जा सकता है यूकेजी में।
ये ज़रूरी है स्पेलिंग प्रैक्टिस करना। तो यहाँ पर एनी फाइव फ्रूट्स का नाम लिख सकते हैं। Then write five vegetables name, तो बच्चों को वेजिटेबल्स का नेम की प्रैक्टिस करना भी होता है। तो यहाँ पर बच्चों को फाइव वेजिटेबल्स का नेम लिखना होता है। Then write any five flowers name, तो यहाँ पर बच्चों को फाइव फ्लावर्स नेम लिखना होता है। तो यहाँ पर और भी बहुत सारे क्वेश्चंस आ सकता है, जैसे natural, living thing, man made thing, natural thing, living thing, non living thing और अर्थ के बारे में वो भी क्वेश्चंस आ सकता है। देन, uh, और जो भी है जैसे कि transport, three types of transport आ सकता है। देन हेल्पर्स आ सकता है, then neighbourhood, then transport, then plants, okay, then weather. ऐसे ही और भी बहुत सारा क्वेश्चंस आ सकता है। तो एक ही वीडियो में सारा क्वेश्चंस प्रोवाइड करना पॉसिबल नहीं है। सो ये, ये वीडियो में मैंने इतना ही क्वेश्चंस दी हूँ। मैं मेरा नेक्स्ट वीडियो में और जो रेस्ट क्वेश्चन है वो क्वेश्चन आपको प्रोवाइड कर दूँगी। सो, वो क्वेश्चन को, वो वर्कशीट को पाने के लिए प्लीज़ मेरा चैनल को सब्सक्राइब करिए। I hope this video will be very helpful for you. अगर हेल्पफुल लगा तो प्लीज़ लाइक करिए, कमेंट करिए, शेयर करिए। अगर चैनल में नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करिए। Have a good day, bye bye, take care.